नमस्कार मित्रों, आपका Devine story tv channel में स्वागत है। आज हम महाभारत से जुड़ी उन दस सबसे बड़ी किंवदंतियों की बात करेंगे जिनका वास्तविक महाभारत से कोई लेना देना नहीं है। ये कहानियां समय के साथ बनती चली गईं और कुछ लेखकों और टीवी सीरियल्स ने इन्हें इस कदर प्रचलित कर दिया कि लोगों ने इन्हें महाभारत का हिस्सा मान लिया। तो चलिए इन भ्रांतियों पर से पर्दा उठाते हैं। नंबर एक, बर्बरीक और उसके तीन बाण। बर्बरीक की कथा महाभारत में नहीं बल्कि स्कंद पुराण में मिलती है। मूल महाभारत में घटोत्कच के पुत्र का नाम अनजान बताया गया है और बर्बरीक की कथा बाद के ग्रंथों में जोड़ी गई है। महाभारत के अनुसार बर्बरीक काल्पनिक पात्र था और उसकी कथा का महाभारत से कोई संबंध नहीं है। नंबर दो, कर्ण द्वारा श्री कृष्ण को सोने का दान देना। यह कथा शिवाजी सावंत की किताब मृत्युंजय में लोकप्रिय हुई थी, जिसमें कहा गया था कि कर्ण ने अपने अंतिम समय में सोने के दांत दान किए थे, लेकिन महाभारत में इसका कोई उल्लेख नहीं मिलता। असल में अर्जुन के बाण से ये कर्ण की मृत्यु हो गई थी और इस दान की कथा का महाभारत से कोई लेना देना नहीं है। नंबर तीन, भीष्म पितामह और पांच स्वर्ण बाणों की कहानी। यह कहानी भी आधुनिक लेखकों द्वारा गढ़ी गई है कि भीष्म पितामह ने पांच स्वर्ण बाण तैयार किए थे जिनसे वह अगले दिन पांडवों को मारने का संकल्प लिया था। इस कहानी का भी महाभारत से कोई संबंध नहीं है। असल में भीष्म पितामह ने केवल यह प्रतिज्ञा ली थी कि वह प्रतिदिन दस हजार पांडव योद्धाओं को मारेंगे। नंबर चार, द्रोणाचार्य ने कर्ण को शिक्षा देने से मना किया था। यह भी एक बड़ी भ्रांति है कि द्रोणाचार्य ने कर्ण को अपना शिष्य बनाने से इनकार कर दिया था। असल में महाभारत के आदि पर्व के अध्याय एक सौ इकतीस में इसका स्पष्ट उल्लेख है कि कर्ण ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा द्रोणाचार्य से ही प्राप्त की थी। हाँ, जब कर्ण ने ब्रह्मास्त्र का ज्ञान मांगा तब द्रोणाचार्य ने उसे मना कर दिया, क्योंकि वह जानते थे कि कर्ण इसका उपयोग अर्जुन के खिलाफ करेगा। लेकिन बाद में कर्ण ने भगवान परशुराम से ब्रह्मास्त्र, ब्रह्मांड अस्त्र और ब्रह्मशिरा अस्त्र और भार्गव अस्त्र और अन्य कई दिव्यास्त्रों की शिक्षा ली थी। नंबर पांच, द्रौपदी का अंधे का पुत्र अंधा कहना। बी आर चोपड़ा की महाभारत में यह दृश्य दिखाया गया है कि द्रौपदी ने दुर्योधन को अंधे का पुत्र अंधा कहकर अपमानित किया था, लेकिन महाभारत के किसी भी अनुवादित संस्करण में इसका उल्लेख नहीं है। असल में जब दुर्योधन राजसूय यज्ञ के बाद माया सभा में भ्रमित होकर गिर गए थे, तब नकुल और सहदेव ने उन पर हंसी की थी, लेकिन द्रौपदी ने कोई अपमानजनक टिप्पणी नहीं की थी। लेकिन टीवी सीरियलों में यह प्रसंग अवश्य दिखाया जाता है और इसकी चर्चा भी बार बार की जाती है। नंबर छह, सहदेव ने अपने पिता का मस्तिष्क खाया। Mahabharat में कहीं भी सहदेव द्वारा अपने पिता का मस्तिष्क खाने का कोई उल्लेख नहीं मिलता। यह कहानी कुछ आधुनिक लेखकों द्वारा गढ़ी गई है। असल में सहदेव अत्यधिक बुद्धिमान थे और उन्हें बृहस्पति का शिष्य माना जाता था, लेकिन इस कथा का Mahabharat से कोई संबंध नहीं है। सहदेव ज्योतिषी नहीं थे और Mahabharat के अनुसार उन्होंने किसी प्रकार की अलौकिक शक्ति अर्जित नहीं की थी। नंबर सात, गांधारी ने दुर्योधन का शरीर वज्र जैसा बना दिया। ये एक लोक कथा है कि गांधारी ने अपनी शक्ति से दुर्योधन का शरीर वज्र जैसा कर दिया था। इस कथा के अनुसार श्री krishna ने दुर्योधन को नीचे से नग्न रहने का सुझाव दिया, जिससे उसकी जांघें कमजोर रह गईं और भीम ने वहीं प्रहार कर उसे मारा। लेकिन Mahabharat के किसी भी प्रमुख संस्करण में इसका कोई उल्लेख नहीं मिलता। असल में दुर्योधन ने गदा युद्ध में अपने पूरे जीवन का अभ्यास किया था और इसी कारण से उसका शरीर अत्यधिक मजबूत हो गया था। नंबर आठ, शकुनी हस्तिनापुर में प्रतिशोध लेने आए थे। यह एक बड़ी भ्रांति है कि शकुनी केवल अपने परिवार के अपमान का बदला लेने के लिए हस्तिनापुर में आए थे। असल में शकुनी अपनी बहन गांधारी से बहुत प्रेम करते थे और इसलिए वह हस्तिनापुर में रुक गए थे। अगर वह बदला लेना चाहते तो कभी भी दुर्योधन का समर्थन नहीं करते। Mahabharat में कहीं भी यह नहीं कहा गया कि शकुनी युद्ध के पक्ष में थे, बल्कि उन्होंने कई बार दुर्योधन को पांडवों से संधि करने की सलाह दी थी। नंबर नौ, अभिमन्यु का चक्रव्यूह भेदने का ज्ञान गर्भ में सीखना। बहुत से लोग यह मानते हैं कि अभिमन्यु ने चक्रव्यूह तोड़ने का ज्ञान अपनी मां के गर्भ में ही प्राप्त कर लिया था, लेकिन Mahabharat के किसी भी अनुवादित संस्करण में इसका कोई उल्लेख नहीं मिलता। असल में अभिमन्यु ने केवल चक्रव्यूह में प्रवेश करने का ज्ञान अर्जुन से सीखा था, लेकिन अर्जुन उसे बाहर निकलने का तरीका सिखाने से पहले ही अन्य कार्यों में व्यस्त हो गए थे। द्रोण पर्व के अध्याय बयासी और तैंतीस में इसका स्पष्ट वर्णन है कि अभिमन्यु को पूरा ज्ञान नहीं था और इसी कारण उसकी मृत्यु हो गई थी। नंबर दस, कर्ण द्वारा अर्जुन के रथ को पीछे धकेलना। यह एक और प्रचलित मिथक है कि कर्ण ने अपने बाणों से अर्जुन के रथ को पीछे धकेला था, जिस पर श्री krishna और हनुमान जी सवार थे। Mahabharat के किसी भी अनुवादित संस्करण में इसका कोई उल्लेख नहीं है। असल में कर्ण ने अर्जुन के साथ कठिन युद्ध किया था, लेकिन श्री krishna और हनुमान की उपस्थिति को हिलाने वाली शक्ति किसी योद्धा में नहीं थी। लेकिन टीवी सीरियलों में Mahabharat से संबंधित यह सभी कहानी अवश्य दिखाई जाती है। यह वीडियो यहाँ समाप्त होता है।
लेकिन Mahabharat से जुड़े ऐसे और भी कई मिथक और किंवदंतियां हैं जिनका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल Devine story tv को सब्सक्राइब जरूर करें।